साथियों, आज मैं प्रदेश और केंद्र सरकार को एक आईना दिखाना चाहता हूं। जिस सच्चाई से केंद्र और प्रदेश की सरकार अपरिचित है या जानबूझ करके इग्नोर कर रही है। केंद्र की सरकार द्वारा पूरे देश में कोविड 19 या यूं कह लीजिए कोरोना जैसी महामारी को लेकर 24 तारीख को 24 मार्च को पूरे देश में लॉकडाउन की घोषणा होती है। श्रमिक मजदूर जो बाहर काम करने वाले लोग हैं, उन लोगों को तनख्वाह 10, 11, 12 तारीख तक मिली। तनख्वाह मिलने के बाद जो प्रवासी मजदूर बाहर काम करने वाले लोग थे, उन लोगों ने राशन की दुकान पे कुछ पैसा दिया, कुछ अपने गांव परिवार को लिए भेजा, कुछ अपने लिए पैसा रखा। धीरे धीरे लॉकडाउन की अवधि बढ़ती गई और राशन उन साथियों का खत्म हुआ। राशन खत्म हुआ, धीरे धीरे जो पैसे थे उस पैसे को भी धीरे धीरे खत्म हुआ। स्थिति ये नौबत आ गई कि हमारे जो प्रवासी मजदूर भाई थे विभिन्न प्रदेशों में, अब वो खाने के लिए परेशान। सरकार के तरफ से टेलीविजन पर, अखबारों में बहुत प्रचार हुआ कि हम उनको राशन देंगे। हालांकि कुछ जगहों पर राशन पहुंचा, कुछ जगहों पर नहीं पहुंचा। आज स्थिति उन प्रवासी मजदूरों की ये हो गई है कि आज वो चाहे वो गुजरात में हो, चाहे बॉम्बे में हो, चाहे पंजाब में हो, चाहे दिल्ली में हो, देश के किसी प्रदेश में हो, आज वो खाने के लिए परेशान हैं। जो परिवार के साथ लोग वहां रह रहे हैं, बच्चों को दूध नहीं मिल रहा है, दो दो दिन तीन तीन दिन तक भूखे रह रहे हैं और सरकार का ध्यान उन पर नहीं है। सरकार ने एक फैसला लिया, उस फैसले का हम स्वागत करते हैं, ट्रेन चलाने का।
बस चलाने का, लेकिन ये ट्रेन और बस में जो किराए लिए गए ये दुर्भाग्यपूर्ण। एक तरफ सरकार, केंद्र की सरकार और प्रदेश की सरकार दुहाई देती है टेलीविजन पर, अखबारों में कि हम प्रवासी मजदूरों को उनके घर तक बिना पैसे में पहुंचाएंगे, लेकिन साथियों, जग जाहिर है, पूरे टीवी, अखबार, सोशल मीडिया पे जो भी हमारे प्रवासी मजदूर ट्रेनों से, बसों से आ सके, आज वो किराया देकर के आए, जिसका खुलासा रेल मंत्रालय भारत सरकार ने जब ट्रेन चलाने की बात किया तो उन्होंने भी कहा कि अब हम स्टेशन पर टिकट नहीं देंगे, ऑनलाइन टिकट आप बुक कराओ, जिनका टिकट बुक होगा वही लोग जा सकते हैं। तो ऑनलाइन टिकट बिना पैसे के बुक नहीं हो सकता। हम केंद्र और प्रदेश सरकार से ये कहना चाहता हूं कि उन तमाम ऐसे प्रवासी मजदूर जिनके पास पैसे नहीं हैं, खाने के लिए राशन नहीं है, ऐसे लोगों, लोग घर आना चाहते हैं, वो कैसे घर आएंगे जब आप उनसे रेलवे का टिकट मांग रहे हैं। आप कह रहे हैं कि आप टिकट कटाओ, ट्रेन से जाओ, आप टिकट कटाओ, बस से जाओ। तो मैं केंद्र और प्रदेश सरकार से ये अपील करना चाहता हूं कि जो आप लोगों के द्वारा जो विधायक निधि दो करोड़ से बढ़ा करके तीन करोड़ इस साल की गई है, और उस विधायक निधि को हम सांसद निधि की बात तो नहीं कर सकता हूं, लेकिन विधायक निधि, विधायक, विधायक निधि जो मुख्यमंत्री महोदय ने तीन करोड़ रुपया हर विधायक का वापस लिया है, उसमें से एक एक करोड़ रुपया प्रदेश सरकार हर विधानसभा में लगभग सात हजार, आठ हजार, पांच हजार, दस हजार ही प्रवासी मजदूर बाहर फंसे हुए हैं, तो एक करोड़ रुपए में वो ट्रेन चलवावे। ज्यादा से ज्यादा एक ट्रेन जो बीस बोगी की चलती है उसका ज्यादा से ज्यादा आठ लाख, दस लाख, बारह लाख रुपया किराया होता है पूरी ट्रेन का।
तो सरकार का ध्यान हम इधर आकर्षित कराना चाहूंगा कि जो विधायक निधि का पैसा मिलता है वह क्षेत्र की जनता के विकास के लिए मिलता है, उनकी सुख सुविधा सुख सुविधा के लिए मिलता है। तो ऐसी स्थिति में हम प्रदेश सरकार, सूबे के मुख्यमंत्री महोदय से ये कहना चाहूंगा कि उस विधायक निधि से एक एक करोड़ रुपया रेलवे पर जमा करिए और उन गरीब कमजोर प्रवासी मजदूरों को उनके घर तक बिना पैसे में पहुंचाने का काम करिए। और जो प्रवासी मजदूर जिनके पास राशन नहीं है, पैसा नहीं है, बच्चे दूध के बगैर रो रहे हैं, भोजन के बगैर मां रो रही है, परिवार रो रहा है, रोटी नहीं मिल रही है, ऐसे लोगों तक जो विधायक निधि का पैसा आपने काटा है उस पैसे से आप उनको उसमें से कुछ पैसे से उनको राशन मुहैया कराने का भी काम करिए। ये हम केंद्र और प्रदेश सरकार से भी कहना चाहूंगा। और मजे की बात, गुजरात में फंसे हुए हमारे तमाम प्रवासी मजदूर जो बेचारे आज उनके पास खाने के लिए नहीं है, वो घर आना चाहते हैं। जब घर से निकलते हैं बाहर रोड पर तब पुलिस की लाठी खानी पड़ती है। पैदल चलते हैं, पैरों में छाले पड़ जा रहे हैं। दृश्य जो देखने को मिल रहा है, एक तरफ सरकार, केंद्र और प्रदेश सरकार दुहाई दे रही है कि हम प्रदेश प्रवासी मजदूरों को हम उनके घर पहुंचा रहे हैं। आप पहुंचा रहे हो, लेकिन मैं पुनः कह रहा हूं कि उन प्रवासी मजदूरों के विषय में सोचो जिनके पास पैसा नहीं है, जिनके पास राशन नहीं है, वो कहां से रेलवे का टिकट बुक कराएगा, वो कहां से बस का किराया देगा। इस नाते दुनिया का आप करो चाहे ना करो, उत्तर प्रदेश के 403 विधायकों में से हर विधायक से विधायक निधि से एक एक करोड़ रुपया आप निकालो और रेलवे आप बुक करो, रेलवे का पैसा जमा करो और जहां जहां यूपी के लोग फंसे हैं उनको ट्रेनों के माध्यम से बिना पैसे में जो पैसा आपने लिया है उनके घर तक पहुंचाओ। ये बात मैं क्यों कह रहा हूं, मैं जहूराबाद गाजीपुर से विधायक हूं। सरकार ने तीन करोड़ जो विधायक निधि तो लिया, तनख्वाह से भी कटौती किया, हम उसका स्वागत करते हैं। अधिकारियों से, कर्मचारियों से उनका तनख्वाह काटा, उसका स्वागत करते हैं। आपने महंगाई भत्ता रोका, स्वागत करते हैं। लेकिन मैं आपसे कहना चाहता हूं कि मैं जहूराबाद विधानसभा में एक भी शीशी सैनिटाइजर नहीं किसी को दिया गया है, एक भी मास्क किसी को नहीं दिया गया। तो ये तीन करोड़ रुपया आप कहां ले जाकर के खर्च कर रहे हो, किसके यहां खर्च कर रहे हो? मुझे तो आश्चर्य हो रहा है। जिस अहमदाबाद का अस्पताल का उद्घाटन देश के प्रधानमंत्री जी ने किया, उस अस्पताल के स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारी, चाहे वो डॉक्टर हो, नर्स हो, वार्ड बॉय, कंपाउंडर, परसों मैंने देखा कि वो धरना दे रहे थे, वो पीपीई किट की बात कर रहे थे, मास्क की बात कर रहे थे, और सरकार टीवी और अखबारों में खूब लच्छेदार भाषण मार रही है कि हम स्वास्थ्य कर्मचारियों को हम सारी व्यवस्था दे रहे हैं, तो उनकी भी व्यवस्था कराओ। और माननीय मुख्यमंत्री जी, मैं आपसे कहना चाहता हूं विधायक होने के नाते, जो सड़क पर 24 घंटा कोरोना जैसी महामारी से पुलिस विभाग लड़ रहा है, अस्पताल में स्वास्थ्य विभाग के लोग हमारे लड़ रहे हैं, इनकी तनख्वाह में कटौती मत करो। पुलिस विभाग खुले सड़क पर है, आप एक तरफ कहते हो लॉकडाउन किए अपने घर में रहो, दूसरी तरफ वो पुलिस विभाग के अधिकारी कर्मचारी वो सड़क पर घूम रहे हैं। इस नाते उनके साथ भेदभाव मत करो। पैसे की कमी है तो मैं कहता हूं जितनी भी पेंशन विधायक सांसद को दी जाती है, सारी पेंशन बंद कर दो, किसी तरह की पेंशन मत दो, और निधि का भी पैसा बंद कर दो, उसी पैसे से आप इकट्ठा कर लो। लेकिन हम इस आज केंद्र प्रदेश सरकार को ये संदेश देना चाहता हूं कि जो तीन तीन करोड़ रुपया है उसमें से एक एक करोड़ रुपया आप निकालो और ट्रेन बुक कराओ। एक एक विधानसभा से जो हमारे प्रवासी मजदूर बाहर फंसे हैं उनको बिना पैसे में वापस ले आओ। और आने के बाद हम माननीय मुख्यमंत्री जी का ध्यान आकर्षित कराना चाहूंगा कि जिले में कुछ ऐसे अधिकारी हैं, कुछ ऐसे प्रधानगण हैं जो बाहर से आए हुए हमारे प्रवासी मजदूर, उनको सीधे घर भेज दिया जा रहा है। मैंने पिछली बार कहा था कि आपने शराब का ठेका खोल करके आपने कोरोना को पांव फैलाने का मौका दे दिया।
आज वो चीज गांव तक पहुंच रही है। फिर मैं कह रहा हूं माननीय मुख्यमंत्री जी, आज भी समय है, आज आप कोरोना जैसी महामारी से निपटना चाहते हो तो उत्तर प्रदेश में शराब का ठेका तब तक बंद करो जब तक लॉकडाउन आप चला रहे हो, और उसके बाद तो लड़ाई होगी। पूरे उत्तर प्रदेश ही नहीं पूरे देश में शराब बंद होना चाहिए। इस बात को प्रधानमंत्री जी भी ने अपने भाषण में कहा है, प्रेस के सामने कहा है। इस नाते मैं बार बार आपसे निवेदन और अपील करूंगा, केंद्र और प्रदेश सरकार का ध्यान आकर्षित कराऊंगा कि मैंने देखा सोशल मीडिया पर उस मां के पैरों में चमड़े उखड़ गए, उस भाई के नौजवान के पैरों से चमड़े उखड़ गए, लेकिन छोटे छोटे बच्चे, मां, बुजुर्ग, नौजवान धीरे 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 पैदल आ रहे हैं। ऐसे लोगों के विषय में आप सोचो, ऐसे लोगों को तत्काल रोक करके बस से जो हम लोगों का पैसा आप लिए हो, विधायक निधि का पैसा, उस पैसे से ऐसे लोगों को तत्काल उनके घर तक पहुंचाओ। और उसके बाद जो यहां क्वारंटीन आप कर रहे हो इसकी भी निगरानी करो। बहुत से ऐसे अधिकारी कर्मचारी मैं देख रहा हूं, सुन रहा हूं कि क्वारंटीन के नाम पर उनको घर भेज दिया जा रहा है, वो अपने परिवार में रह रहे हैं। इसका मतलब कि अगर उसमें से हो सकता है कोई कोरोना पॉजिटिव अगर पेशेंट होगा तो अपने पूरे परिवार को फैलाएगा, पूरे गांव को फैलाएगा और फिर आप कंट्रोल नहीं कर पाओगे। और तो और आप बड़ी वाहवाही केंद्र प्रदेश सरकार कर रही है। मैं फिर कह रहा हूं कि जो 40 साल तक पुलिस विभाग ने, स्वास्थ्य विभाग ने, तमाम विभागों के लोगों ने मिल करके मेहनत करके कोरोना को रोकने में बड़ी कामयाबी हासिल किया था, आप उनके मेहनत पर, उनके परिश्रम पर आपने शराब का ठेका खोल करके उनके मेहनत पर पानी फेर दिया, जिसका खामियाजा 4 मई से उठा के आज तक देख लीजिए, आपका कोरोना पेशेंट दुगुना से भी ज्यादा हो गया। आज अठहत्तर हजार हो गए, उस दिन तक तिरालीस हजार थे 4 मई तक, और आज दोगुना पेशेंट हो गए। ये आपके शराब का ठेका खोलने का रिजल्ट है। इस नाते हम, हमको तो आश्चर्य आता है, थाली बजी, ताली बजी, घंटा बजा, कोरोना रुका, अगरबत्ती जली, मोमबत्ती जली, लाइट जला, कोरोना रुका? कोरोना रुकेगा। जो आप सिस्टम ले आए हो, हम अपने सभी वंचित समाज के लोगों से भी कहना चाहूंगा कि साथियों, ये छुआछूत की बीमारी है, इससे बच करके अपने अपने घर में रहो, काम से ही घर से बाहर निकलो, बिना काम का घर से बाहर मत निकलो, सरकार के भरोसे मत रहो, सरकार आपको कुछ नहीं कर सकती। मैंने तो प्रधानमंत्री जी का उस दिन भाषण सुना, और मीडिया के लोग और खास तौर से भारतीय जनता पार्टी के अंधभक्त खूब चिल्ला रहे हैं कि पहली बार आत्मनिर्भर की बात देश के प्रधानमंत्री जी ने किया है। अरे अंधभक्तों, ये सोचो कि इंदिरा जी के समय से, अटल जी के समय से, मनमोहन जी के समय में बार बार ये लोगों ने कहा है कि हम देश को आत्मनिर्भर बनाने की जरूरत है, हर व्यक्ति को आत्मनिर्भर होने की जरूरत है। आज कोई नई चीज प्रधानमंत्री जी नहीं किए हैं और इन्होंने जो घोषणा किया है प्रवासी मजदूरों के लिए इन्होंने कुछ नहीं किया है। और प्रधानमंत्री का जुमला भी मैंने सुना हूं। प्रधानमंत्री जी जब 2014 के पहले भाषण दिए हैं कि ये जो घोषणा होती है ये सिर्फ पैकेट में रह जाता है, ये पैकेज पैकेट में रह जाता है। तो माननीय प्रधानमंत्री जी, कहीं आपका भी ये घोषणा, ये पैकेज कहीं पैकेट में ही न रह जाए। जो बात आपने कहा है वही बात मैं आपको एहसास दिलाना चाहता हूं कि वो पैकेट में ही न रह जाए। आपने आठ करोड़ रुपया आरबीआई का जो पहले का सैंक्शन है, उसके बाद पांच करोड़, पांच लाख करोड़ छोटे मझोलों को, तो आठ पांच तेरह, तेरह लाख, तेरह लाख करोड़ यही हो गया। एक दशमलव सत्तर लाख करोड़ रुपया आपने पहले पैकेज दिया था, तो कुल मिलाकर के तो ऑलरेडी आठ पांच तेरह चौदह लगभग पंद्रह, पंद्रह लाख करोड़ रुपया तो यही हो जाता है। बचा क्या है आपको? खूब ढिढोरा मीडिया के लोग पीट रहे हैं, खूब बाजा अखबार के लोग बजा रहे हैं। सही बात भी बोलने की क्षमता हमारे कुछ एंकर साथी जो Modi भक्त बने हो, भाजपा का चेहरा बने हो, सही बात बताओ। मैंने तो देखा इंडियन एक्सप्रेस अखबार में, जनसत्ता में देखा। हम बधाई देता हूं उस पत्रकार को, मैं बधाई देता हूं उन साथियों को, भाई एनडीटीवी के, हम तो अभिसार शर्मा को बधाई देता हूं, हम उन पत्रकार भाइयों को बधाई देता हूं जो सही बात जनता के बीच में रख रहे हैं। इस नाते मैं अपने भागीदारी संकल्प मोर्चा के जाबाज सिपाहियों, मैं आपसे कहना चाहता हूं कि आप घबराओ नहीं। जिस दिन लॉकडाउन खत्म होगा उस दिन हम लोग माननीय बाबू सिंह कुशवाहा जी, माननीय अनिल सिंह चौहान, माननीय रामकरण कश्यप जी, माननीय बाबू रामपाल जी, माननीय प्रेमचंद प्रजापति जी और हमारे माननीय रामधनी बिंद जी, हम सब लोग एक साथ फिर मैदान में 2022 में हम वंचित समाज के लोगों आपसे कहना चाहता हूं, जो अपने अधिकार से वंचित लोग हैं, मैं आपसे कहना चाहता हूं, अब वो दौर आ गया है कि बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के दिए हुए अधिकार, बनाए हुए संविधान की सुरक्षा की 2022 में हम सब लोग मिलकर उत्तर प्रदेश से 22 में भारतीय जनता पार्टी को नेस्त नाबूद करना है, इसको यहां से सात समुंदर पार भेजना है। इसके लिए हमारे जाबाज सिपाहियों, भागीदारी संकल्प मोर्चा के सभी पदाधिकारी, जिम्मेदार साथियों, आप लोग मन मिजाज बना करके अपने अपने गांव में, जो भी साथी जिस गांव का है, आप अपने गांव में लॉकडाउन का पालन करते हुए अभियान में अपने लगे रहिए, घबराइए नहीं। मैंने बहुत सी सरकारें देखा है अपने जीवन में, जो फल लगता है वो गिरता है, ये कटु सत्य है। ये सरकार जितना झूठ बोलने की माहिर है, जितना लच्छेदार भाषण देने की माहिर है, मेक इन इंडिया याद कर लेना भागीदारी संकल्प मोर्चा के लोगों, मेक इन इंडिया शेर का लोगो लगा था, मेक इन इंडिया कहां गया? वो पाकिस्तान गया कि अमेरिका चला गया, पता नहीं लगा। और तो और बारह देश के प्रधानमंत्री जी का जुमला पंद्रह पंद्रह लाख देंगे, खाते में आएगा, गरीब माला माल हो जाएगा, दो करोड़ नौकरी देंगे, नौजवान एकदम बेरोजगारी दूर हो जाएगी, हम देश बिकने नहीं देंगे। बाहर प्रधानमंत्री जी रेलवे बेच दिया, एयरपोर्ट बेच दिया, बैंक बेच दिया, और आप कह रहे हो कि हम देश बिकने नहीं देंगे। बाहर देश के प्रधानमंत्री जी, हम तो ऐसा आज तक ऐसा प्रधानमंत्री नहीं देखा जो इतना बढ़िया जुमला भेजते हैं कि जनता उसमें मोहित हो जाती है। इस नाते हम पुनः आपका ध्यान, केंद्र और प्रदेश सरकार का ध्यान उन प्रवासी मजदूरों की तरफ ले चलना चाहता हूं कि जो हमारे प्रवासी मजदूर पैसे के अभाव में ना उनको भोजन मिल रहा है, ना उनको टिकट मिल रहा है, विधायक निधि से एक एक करोड़ रुपया निकालकर उनको बिना पैसे में उनके घरों तक पहुंचाने का काम यह सरकार करे। यदि सरकार ऐसा नहीं करती है तो यह मान लिया जाएगा कि भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश की सरकार दलित पिछड़ा अल्पसंख्यक विरोधी है, वंचित समाज की दुश्मन है।